हैलो दोस्तों तुसी किवे हो वैसे किसे होर ग्रे ते जान वास्ते अते उत्थे वसंदी तुहड़ी इच्छ किवे दी हैं की तुसी मंगल ग्रे ते जान वास्ते बहुत इच्छुक हो जे हां, ता तुसी सच्मुचोन विचो इक हो, जो बहुत अग्येदी सोच दे हन। मंगल ग्रय ते एक बस्ती स्थापत करंदी योजना बना रहे हन। की तुसी इस दा आरत जान दे हो? इस दा मतलब है कि बहुत जल्दी असी मनुख तर्ती तो इलावा किसे होर ग्रय ते जाके रह सकांगे। हां, इस तरह सोच के मैंनू बहुत खुशी मिल दी है, पर एवी ओना ही अजीब लगदा है क्योंकि तर्ती नू छड के किते होर रंदा ख्याल अपने मन विच कदे नहीं आया। अजिहे चेस नू छड ड़ना थोड़ा मुश्किल होवेगा, जिस नल साड़ा इनना डूंगा रिष्टा रहा होवे। खैर, होन लई, आओ अगे देख दे ह अते ओना सवाला बारे जान दे हां जो तर्ती चड़न अते मंगल ग्रे ते वसंदी खबर सुन के तुहाडे दिमाग विच हल चल पैदा कर रहे हन। जिवे की सानू तर्ती चड के जाना पवेगा, साडे सूर्जी सिस्टम विच बहुत सारे ग्रे हन, ता असी मंगल नू ह कि क्यों चुणिया? की मंगल तर्ती वरगा ही ग्रे है? की इत्थे पविख विच जीवन दी संबावना है? जाकी पफ़ला वि उथे कदे जीवन मौझूद सी आहोन भी हैगा? की मंगल ग्रे अजे वी वरतमान विच जीवन दे संकेत दिखाऊंदा है? अते जेकर सी तर्त तो किते दूर रहना है तासी चंदर्मा ते क्यों नहीं चले जांदे। तो हड़े मन विच जहे कई सवाला दे जवाब इस वीडियो विच तो हड़ी उड़ी कर रहे हन। इसलई एक जही उड़ान लई त्यार हो जाओ जिस दा सफर बहुत दूर तक दा है अते रोमांच नाल पर पूर भी है क्योंकि ये मंगल ग्रे दी यात्रा है जिते नासा साल दो हजार सेंती तक कपले पुलाड यात्रियानु पे जंदी त्यारी कर रहा है ता जो मंगल ग्रे ते जीवंदियां संभावनावां दा जल्दी तो जल्दी पता लगाया जा सके अते उत्थे मनुखी जीवंदी नवी शुरुआत कीती जा सके अते एलन मस्क साल दो हजार चब्बी तक यानी नासा तो वी पहला मंगल ते बस्ती बणोंदा इरादा बणा चुके हन पर की मंगल ग्रे ते पोंचन अते इस ते मनुखानु वसाओंदी जल्दबाजी दा कोई खास कारण है जिस तरह तर्ती तिस रोत तेजी नाल खतम हो रहे हन अते कुद्रत दा संतुलन वद रहा है इत्थे किसे विलेवी आफत आ सक्दी है बरफ पिगल सक्दी है पुचाल आ सक्दा है अते महामारियां प्यानक रूप ले सक्दिया हन स्टीफन हाकिंग ने वी कहा सी सानू तर्ती छड़नी पवेगी क्योंकि एत्थे किसे विलेवी तबाही हो सक्दी है अते एलन मस्क दा करना है कि जिस तरह लगपग पैंट मिलियन साल पहला एक ग्रे दे नाल तर्ती टकराउन कारण तर्ती तो डायनासॉर्स दी होंद पूरी तरह मिट गई सी उसे तरह पविक्विच किसे वी समय अजहियां कटनावा वापर सक्दिया हन इसले इसाननू अपना कोई नवा ठिकाना लब लेना चाहिदा है अते असी मनुखानू वोह ग्रे बनना चाहिदा है अर्थात कई ग्रेहान तिरन वाले जीव बनना चाहिदा है इसले उस दी कंपनी सपेस एक्स मंगलनू बहुत तेजी नाल टेराफारम करन दी योजना बना रही है पाव मंगलनू तरती वरगा ग्रेह बनावन दी त्यारी कीती जा रही है ता जो उथे मनुखी जीवन संभव हो सके सोचंगी गल है किसे नवी था ते जानदा बहुत उत्षाह है ये अपने लेई बिलकुल वकरियते नवी दुनिया होवेगी सगो एक बिलकुल नवा ग्रेह हून इस सब बारे सोचके उमीद है कि ये ग्रेह बिलकुल इस दे ना वरगा होवेगा पाव साड़े सारे अदा उत्थे मंगल ही मंगल होवेगा पर की तुसी नहीं सोच दे इस साड़े ले एक मुश्कल फैसला होन वाला है क्योंकि आज ता कसी पढ़ दे, सुन दे आ रहे हां केसी तर्ती, ते रहन दे हां, अस्मान नीला है, एक दिन चोवी कंटे आदा है अते साल बिच तिन सो पैल्ट दिन हुन दे हान, पर हुन जदो मंगल ग्रे ते बस गए ता इस सब बदल जावेगा पर सिरफ मंगल ग्रे नुही चुनन दा कोई खास कारण, जवाब जानन लई तो हानू साड़े नाल सफर जारी रखना होवेगा एस लई आओ, पर सावदान रहो, क्योंकि ए मंगल दी यातरा है तुसी जान दे हो कि साड़े सूर्जी मंडल विच अठ ग्रे हन, जो अंदरूनी अते बारी ग्रेयां विच वंडे होए हन अंदरूनी ग्रे सूरज दे नेडे हन, अते बारी ग्रे सूरज तो बहुत दूरी ते स्थित हन अंदरले ग्रेयां विच चार ग्रे हन मर्करी पाव बुद, वीनस पाव शुकर, तर्ती पाव अरथते, मंगल जानी के मार्स ए चारे ग्रहे टे रैशट्रियल दे हन पाव उनदी एक सतह है अते बारी ग्रहा विच चार ग्रहे हन व्रेशपत अर्थात जुपिटर, शनी अर्थात सेटरन, अरुन अर्थात योडिनस अते वरुन अर्थात नैप्चून, इचारे गैसी ग्रहे हन पाव उग गैस दे बड़े हन अते ओना कोल कोई सता नहीं है हुन एहन विचो मंगल ग्रहे नू चुनन दा एकको एक कारण इसु ते जीवन दी संबावनावा मिलनिया जदो की होर ग्रहां ते अजहे कोई संकेत नहीं मिल दे बुद सूरज दे सब तो नेडे दा ग्रह है इसलिए समझो की सूरज दी गर्मी कारण एक किनना गरम होवेगा इस ग्रह ते देंदा तापमान 430 डिगरी तक चला जानदा है इसलिए रात नू माइनस 680 डिगरी सेलसियस तक चला जानदा है हुन असी इस तापमान दा अंदाजावी नहीं लगा सकदे इसलिए तुसी उत्थे रेंड बारे किवे सोच सकदे हो हुन गल कर दे हां शुकर ग्रह दी ता शुकर मनाओ कि फिलहाल असी इस ग्रह ते रेंड वाले नहीं हां क्योंकि इत्थे सल्फियूरिक आसेड दी बारिश हुन्दी रेंदी है इत्थे पानी भी नहीं है गैसा नाल है, यानी इस ते लेंड करना इंज होवेगा। जिवे तुसी किसे बद्दल ते लेंड कर रहे हो। हुन बद्दल ते ता नहीं रहा जा सक्दाना। इसे तरह शनी, अरून अते वरुन वी सूरज तो बहुत ज्यादा दूरी ते हन। अते गैसा नाल बने होए यानी फिलहाल उते जान दी वी कोई संभावना नहीं है। हुन गल करिये तरती दी। ता उस ते ता असी पहला ही रहे रहे हां, अते मंगल जोके सूरज दे नेडे वाले ग्रयां वीच चौथे नंबर ते आंदा है, ओ तरती दे काफी नेडे है, अते उस दे कोल तरती वर अपना तरातल वी है, यानी कि सरफेस वी है। ए ग्रय सूरज तो बहुत ज्यादा दूरी ते वी नहीं है। यानी बाकी ग्रयां दी तुलना विच ना ता बहुत ज्यादा गरम है, अते ना ही बहुत ज्यादा ठंडा यानी मंगल ही उग्रय है, जिस ते इंसान दा जीना स उस्तो पहला तो हनू दस देए कि इस ग्रह ते जीवन इन्न वी आसान नहीं होवेगा. इननी जल्दी दूजी तरती नहीं बन सकदी. अते जेकर आज कोई इस ग्रह ते कदम रखना चावे ता. इत्थे मौझूद रेडियेशन उस दी जान ले सकदी है. इत्थे दा लो टें हाल तुसी सुपने विच्वी मंगल ते जाओ. ता अपने नाल पूरा बंदोबस्त करके ही जाओ. होल ये सुनके शायद हैरानी होवे पर अजे तुसी मंगल ते जाके खड़े नहीं हो सकदे. क्योंकि ए ग्रह अजे इनसाना दे रेंड लाइक बिलकुल भी नहीं है. इत् अथे तक पोंचन्दा प्रोसेस असी पूरा कर लवांगे, पर सानु अपने सर्वाइवल लेई, इस प्रिप विच सब कुझ नाल लेके जाना पवेगा. ता कि उथे रेहवी सकीए, अथे वापस मोड सकीए, क्योंकि उथे तर्ती वांग नदीदा पाणी नहीं पीता जा सक्दा. दरकता तो फल तोड के नहीं खाय जा सक्दे. अते अपनी गड़ी विच बैठके बहुत आसानी नाल, कारवी वापस नहीं जाया जा सक्दा. ता सवाल ये ओंदा है कि फिर मंगल ते जान दी इननी त्यारियां क्यों हो रही आहन? अच्छा सवाल है. दोस्तों आज जेकर असी मंगल ग्रह नूँ अक्सपलोड करन विच जुटे हो एहां, ता इस दा सब तो वड़ा कारण ए है कि तरती तो बाद एहो एक ग्रह है, जित्थे जीवन दी संभावनावा काफी ज्यादा है. अते तरती तो इलावा ब्रहमंड विच के किते होर वी जीवन संभव है, ये जानन लेई मंगल एक वदिया जरिया नजर आ रहा है. अते सबूत दस देहन कि इस ग्रह ते पहला कदे बहुत सारा पाणी वी सी. अते ये रेंड लाइक गरम ग्रह वी सी. अते इस दा वातावरन वी जीवन नू सहाइक सी. यान जिसनू रात दे आसमान विच देखन दा अनंद लिया जा सके? ता गल लेहो जही है के एता मंगल नू नेडे तो जान के ही पता चलेगा. इसलई आओ मंगल दे इस रोमांचक सफर विच अग्गे वाद दे हा. मंगल ग्रह जिसनू मार्स वी केहा जान्दा है, इस दा नाम रोमन गौड आफ वार्तों मिलिया है. अते मारच दे महीने नू ए नाम वी मार्स तो ही मिलिया है. है ना इंट्रेस्टिंग, मंगल दी उमर लगपग 4.6 बिलियन साल है. अते ए ग्रह बुध दे बाद, सौर मंडल दा दुजा सब तो छोटा ग्रह है. वेख के अजीबता लागदा है कि असी एक छोटे ग्रह ते शिफट होन वाले हा. पर की करिये, जे असी तरती दी चंगी तरा कादर कीती हुन दीता. आज इस वड़े ग्रह तो बोरी बिस्तरा समेटन दी नौबत ही ना ओन दी. खै, फिलहाल ता मंगल दी ही गाल कर दे हा. सूरज तो इस दी दूरी 208 मिलियन किलोमीटर है. जद के तरती दी सूरज तो आउसत दूरी 101.5 मिलियन किलोमीटर है. जेहे विच सूरज दी रोशनी इस ग्रह तक पोंचन विच लगपाग 12.6 मिंट लग जान्दे है. जद के तरती तक पोंचन विच सूरज दी रोशनी नौ 8.3 मिंट दा स इसलेई तुहनु छेतो विवद मंगल ग्रिहां दी लोड़ पवेगी, अते जे तुसी मंगल ग्रिह नाल सूरज दे आकार नुँ परंदा इरादा करोता, इसलेई तुहनु मंगल दे आकार दे सत मिलियन ग्रिह चाहिदे होणगे. सुनके तुसी हैरान रह गए होगे, पर जे तुहनु उड़ना कुद्डणा बहुत पसंद है ता, इसलेई तुसी सिरफ एक मंगल ग्रिह ते परपूर मजा ले सकदे हो, क्योंकि मंगल ग्रिह ते तुसी तर्ती दे मुकाबले तिन गुनावद उच्चा जम्प कर सकोगे, क् पर इसनाल होण वाली परेशानी भी काफी वड़ी हो सकदी है, क्योंकि ये लोग ग्रेविटी हड़ियानू डेमेज भी कर सकदी है, पर एक खुश खबरी एहो जेही भी है, जिसनू सुनके तुसी खुश होए बिना नहीं रह पाओगे, क्योंकि जे तुसी अपने पार न अगया ना मजा, अतेस दा कारण है लोग ग्रेविटी, पर एवी जान लोग कि तरतीदा एग्रेव मंगल आकार विच तरतीदा लगपग अद्दा है, अतेस दा व्यास 6,789 किलो मीटर है, जो कि तरतीदा लगपग तरविंजा प्रतिशत है, इसे तरह मंगल दी सतह दा ख तरतीदी पूरी सुक्की जमीन दे बराबर है, चलो कोई गल नहीं, पावे मंगल तरतीदी तो अद्दा है, पर इस दे कोल चनता दो हन, यानी मंगल दे कोल दो कुदरती सैटेलाइट हन, फोबोस अते डीमोस, ए दोवे सैटेलाइट तरतीदे चनतो काफी छोटे हन, अते इहना दे आकार वी अनेहिमित है, इहना विचो फोबोस काफी वड़ा है, जो होली होली मंगल वल चोक रहा है, अते साइन्टिस्ट दा मनना है कि एक दिनों मंगल दी सतह, ते आके नश्ट हो जावेगा, तो हन्नों एक दिन विच जो चोवी कंटे काट लग दे हन, उस कमी पर इसले ही तुहानू मंगल ते जाना होवेगा, पर हाँ, इसले ही वी त्यार हो जाओ कि मंगल दा एक साल 687 दिना दा हुंदा है, यानि तुहाडे जनम दिन दी पार्टिय ते तोफ्या लेही तुहानू तर्ती दी तुलना विच लग पग दो गुणा इंतजार करना मंगल नू तर्ती तो लग पग दो गुणा समा लग जान्दा है, यून तर्ती दी कक्षा वी अंडाकार है, पर ओ मंगल दी कक्षा नालो काट अंडाकार है, शायद तुसी जान्दे हो कि मंगल नू रैड प्लैनेट यानि लाल ग्रेवी किहा जान्दा है, कि मंगल बहुत गरम है? बिलकुल नहीं. मंगल दा रंग गर्मी दी वजहा नाल नहीं, बलके थे मौझूद तूर दी वजहा नाल लाल है. क्योंकि थे दी मिट्टी अते चटाना विच आइरन आकसाइड काफी ज्यादा मात्रा विच मौझूद है, जिसनु असी बोल चाल विच रशट यान की जंग कहिंदे हां. इसे करके ए ग्रे इनना लाल है. मंगल ग्रे दे दोवे गोलार्ज, आइरन रस्टनाल टके होए हन, जो एहना गोलार्दानू नारंगी लाल अते पूरा रंग दिन दे हन. इस दा मतलब मंगल गरम ग्रे नहीं है, अते तुहानू गर्मी दी चिंता कर सक दे हो क्योंकि ए ग्रे एक ठंडा रेगिस्तान है, एक ठंडा रेगिस्तान जित्थे दा ओसत तापमान माइनस बार्ट डिगरी सेल्सिस हुन्दा है. पर मंगल दे इनना ठंडा होंदा कारण की है? आओ पता लगाए. मंगल दे वातावर्ल विच 96 प्रतिशत कार्बन ड इस दी तुलना तर्ती दे वातावर्ल नाल करियेता, तर्ती ते 78 प्रतिशत नाइट्रोजन, 21 प्रतिशत आकसीजन अते 1 प्रतिशत होर गैसा हन. यानि इना दो अग्रे आदे वातावर्ल विच काफी ज्यादा अंतर है. अते क्योंकि मंगल दे वातावर्ल विच कार्बन होना चाहिदा सी पर इस दा वातावर्न तर्ती दे वातावर्न नालों बहुत ही पतला है इनना पतला के तर्ती दे वातावर्न दी तुलना विच इसो गुणा वद पतला है जो गर्मी नू अपने अंदर रोक नहीं पाउंदा इसले ये गर्य इनना थंडा है अते सूरज तो इस दी दूरी वीता तर्ती दी तुलना विच ज्यादा है। अते जो थोड़ा बहुत लिक्विड वाटर इत्थे मिलेया है। ओवी इस ग्रह दे त्रुवां ते बरफ दी टोपिया यानी आयस कैपस दे रूप विच मौजूद है। बदल दे समय दे नाल मंगल ते पाणी मिलना आज पावे ओखा लग रहा होवे पर पहला कदे मंगल ते बाढ़ वी आई होवेगी। इस दे निशान मिले हन अते मंगल दे दखनी तरुवी बरफ दी टोपी दे हेठा एक दर्या दे सबूत वी मिले हन। इस करके ही साढ़े पविखली मंगल ते पाणी दी अते साढ़े जीवन दी आज काफी वदी है यानि पहला कदे मंगल ते पाणी रहा होवेगा। अते अग्गे वी मंगल ते पाणी दिया संभावनावा वदाईयां जा सक दिया हन। पर इस विच शायद बहुत समा लग जावे। इसे लेई सानू एता समझ ही लेना चाहिदा है कि असी तर्ती दे जलनूता बचाही लवांगे तां जो साड़ा अजता प्यासा ना रहे। वातावर वी है जेहे विच मंगल दे वातावर विच साह लेना किन्ना मुश्किल होवेगा। इस दा ता शायद असी अंदाजा नहीं ला सक दे। पर इस सक दे हां कि अजेहे वातावर विच साह लेंड लई अपनी-अपनी आक्सीजन लेके जानी पवेगी। साड़ेले चंगी खबर अते उमीद दी किरन ए है कि नासा ने परसिवरंस रोवर दे जरिये मंगल ते आकसीजन बढ़ाउन दी शुरुआत कर दिती है। इस दा मतलब पविख विच हालात बेहतर जरूर होनगे। पर जे तो हनु अजिहा लगदा है कि आज असी अचानक ही म मंगल ग्रह बारे इनना कुछ जान पा रहे हां जो दिल्चस्ववी है अते नवावी ततो हनु ए पता होना जरूरी है कि मंगल ग्रह नू असी आज तो नहीं जान दे। बलकि बहुत पहला तो इस ग्रह नू असमान विच चमक दे तारे वांग देख्या जा रहा है। अते इस ग्रह ते मौझूद जीवन दिया संभावनावा बारे वाद तो वाद जान पा रहे हां। इसले ही साड़े विज्ञानिया अते विज्ञान नु तनवाद अते तो हनु वी तनवाद किहा जा सकदा है जे तुसी ए दस दियो की तरती अपने अक्ष ते किनना चुकी क्योंकि इहना दोमदे एक्सिस दे चुकाव विच ज्यादा अंतर नहीं है इसले ही मंगल ते तरती वांग सीजन वी मिल दे हन। यानी बसंत, गर्मी, पत्चड अते सर्दी इहना चारा सीजनान दा अनंद उत्थे वी लिया जा सकदा है। चलो एता चंगा होया पर याद रखो क्यों मंगल है, इस करके कुझ तरती तो वकरा होवेगा। इसले ही मंगल दा हर सीजन लग पग दो गुना लंबा हुन्दा है। क्योंकि मंगल ग्रे दा एक साल वी तरती दे एक साल तो लग पग दो गुना हुन्दा है। अते मंगल ते सब तो लंबा सीजन बसंत द जो 194 दिन दा हुन्दा है अते 45 सब तो छोटा सीजन हुन्दा है जो 102 दिना तक चल लदा है सीजनान देलावा मंगल ते तर्ती वांग जवाला मुखी अते काटिया वीहन अते तुहनु ए जानकर हैरानी होवेगी कि जिस मंगल ते अजे तक किसे दा ठिकाणा नहीं बढ़या उस मंगल ते सो और मंडल दा सब तो उच्चा पहाड मौजूद है जिस दा नाम है ओलंपस मूंस अते एक जवाला मुखी है इस दी उचाई माउंट एवरेस्ट तो लगपग तिन गुना है माउंट एवरेस्ट दी उचाई 8.8 किलोमीटर है यानि 19,09 फीट ता ओलंपस मुलव 9 किलोमीटर यानि 72,000 फीट है हून तुसी कल्पना कर सकते हो कि एक किन्ना उच्चा होवेगा अते जे तुसी उचाई दी कल्पना करन लगपए होता गहराई बारे सोचन लई वी त्यार हो जाओ क्योंकि मंगल ते सिर्फ सब तो उच्चा पहाड ही नहीं है बलकि स और मंडल दी सब तो वड़ी काटी भी है जिना विचो एक है वेलस मेरिनरेस इस काटी नू ए नाम मेरनर 9 मार्स आर्बिटर तो मिलेया है जिसने 1971 तो 1922 विच इस काटी दी खोज कीती सी मंगल दी वेलस मेरिनरेस काटी 4000 किलोमीटर लंबी है अते इस दी गहराई 8 गैरी है ए अंतर ता काफी ज्यादा है दोस्तो पर कोई गल नहीं मंगल ते तरती वरगे पहाड काटियां ते मौसम हन ए जान के वदिया लगगा की तो हनू पता है कि एना दे इलावा मंगल दी सत ते वड़े टोए वी हन उना विचो सब तो वड़ा टोआ है जो लगपग 2200 किलोमीटर चोड़ा अते 8 किलोमीटर गैरा है ए ता वाकई चोकाउन वालिया गल नहीं मंगल ने ता अपने अंदर बहुत कुझ छुपा रख्या है जिसनू जान के असी हैरानी नाल पार जान दे हां हां पर इस गल दी तसल्ली है कि मंगल ते बहुत कुझ तरती वरगा एक कि मंगल ते ता दरखत ही नहीं हन हून सवाल उठदा है कि कि तुसी दरखता दे बिना जीवन दी कलपना कार सकदे हो बिलकुल वी नहीं अजेहे विच जे तुसी मंगल दी मिट्टी विच दरखत उगाउन दे बारे सोच दे वी हो ता वी दरखत उगाउना इनना आसा नहीं होवेगा, क्योंकि इस दी मिटी विच पोशक तत हन ही नहीं, अते इत्थे दा मौसम वी काफी ठंडा है, हाँ, पर शुरुआत विच जे कुछ फसला उगायान जानता, कुछ बितर नतीजे मिल सक्दे हन, फिर बांस दा दरखत है न, तो हाडे नाल साथ देनले यानी म मंगल, ते असी बांस होगा सक्दे हा, क्योंकि मंगल दी मिटी इसले ही उचित है, अते फिर बांस नू ज्यादा पोशक तत्ता दी लोडवी नहीं हुन्दी, पर जे तुसी मंगल ते तरती वरगे दरखत देखना चाओंदे होता, तो हानू शायद सौ सालां दा इंतजार करना पवे, क्योंकि सौ साला बाद मंगल ते दरखतों गौना शायद आसान हो जाए, अजिहे विच्च की ओ एक सौ साला विच्च सानू तरती दे दरखतां दा ख्याल नहीं राख लेना चाहिदा, हुन तुहाडे मन विच इस गलदी चिंता है कि मंगल ते दरखत नहीं हन इस तो पहला तो हनू दास दईये की मंगल ते ता तरती वरगा मजबूत चुमकी खेतर, मैगनेटिक फील्ड वी नहीं है, ए मैगनेटिक फील्ड एलेक्ट्रिकल चार्ज दी ऐसी लेयर हुन दी है, जो साड़े ग्रे तरती नू केर के रख दी है, इस खेतर दी बदौलत ह इस ग्रेते जीवन सुरख्यत है, क्योंकि ए सूरज तो अउन वाले चारजड पार्टिकल्श नू रोक लेंदी है, जिना नू सोलर विंड के हा जान्दा है, हुन सवाल है कि जे ए सुरख्यत लेयर ना होवे ता की होवेगा, ता तरती दी ओजोन लेयर ही खतम हो जावेग एता सारे ही जान दे हन कि ओजोन परती सूरज तो अउन वाली प्राबैगनी किरना तो साड़ा बचा कर दी है, अते होन जदो इस पर्त विच छेद होना शुरू हो गया है, ता इस दे साइड इफेक्ट वी दिखन लग पए हन, सोचो, मंगल ते ता ऐसी कोई पर्त अते ऐ मंगल ते कोई चहिल पहल नहीं रहन दी, पर इत्थे तूफान दी आवाजाई आकसर हुन दी रहन दी है, इत्थे ओन वाले तूड़ दे तूफाना नू शांत होन विच महीने लग जान दे हन, इस करके मंगल ते कीते जान वाले रिसर्च विच काफी मुश्किला आउन द होगे की मंगल ते खड़े होके सूरज नू देखन ते सूरज किवेदा दिसेगा, असमान किवेदा होवेगा आते की उत्थे भी संसेट बहुत सुंदर होवेगा, ता चलो तुहाड़े इना ख्याला नू भी मंगल दी हकीकत नाल मिला दिन दे हां, अते तुहानू दस दि वादिये की मंगल ग्रे तर्ती दी तुलना विच सूरज तो वद दूरी ते है, इस करके उत्थे मंगल ते तुहानू सूरज तर्ती ते नजर आउन वाले आकारदा केवल दो तेहाई ही नजर आवेगा, तो हड़ी इस हैरानी विच एक होर हैरानी जुडेता किवे रहेग क्योंकि ए जान केवी तुसी हैरान हो सकदे हो के मंगल ते जाके तुसी ए गाणा नहीं गास खोगे, नीला आस्मान सो गया, क्योंकि उत्थे आस्मान नीला नहीं बल के लाल दिस्दा है, अते उत्थे दे सूरज चड़न विले अते सूरज छिपन समेदा रंग नीला दि एक आरण है मंगल दा बहुत ही कट वातावर्न अते उस ते मौझूद लाल तूर। काफी असर है। इसी दी वजहा नाल ही मंगल नू लाल ग्रै दी उपमा मिली है। जे कर मंगल ते ए लाल तूर नहीं हुन दी ता मंगल दे आसमान विच इनने रंग देखन दी बजाए ओ आसमान लगपग काला दिसदा। चलो, हून तुसी एहना रंगा परे आसमान दी कलप लेंदे हां। नासा ने पांज रोबोटिक वाहन मंगल ते पेजे हन जिनननू रोवर केहा जानदा है। ए रोवर हन सोजोर्नर, सपीरिट, अपर्चुनिटी, क्यूरियोसिटी अते प्रसिवरेंस रोवर। मार्स दो हजार वी प्रसिवरेंस रोवर, मिशन नासा दे मार् प्रोग्राम दा एक हिस्सा है, जो लगातार मंगल ते जीवन दी संबावनावादी खोज कर रहा है। मंगल नू खोजन दाए सफर 1960 दे दहाके तो ही जारी है। अते तद तो मंगल ते मिशन पे जनवाले देशा विच यूएस, रशिया, पारत ते यूरोपियन सपेस शामिल हन। साल 2013 विच पारत दे इसरो ने मंगल यान यानी मार्स आर्बिटर मिशन नू लांच कीता आते पारत दाए पहला इंटरपलेंटरी मिशन सफल रहा। जिस नाल पारतों देश बण गया जो पेले ही प्रयास विच मंगल दी कक्षा विच सफलता पूर्वग प्र जहा कर पाईया सन। अते इन्नी वड़ी उपलब्दी दे बाद हुन इसरो मंगल यान दो दी तियारी विच जुटया होया है। हां की तो हनु पता है के हुन तक सिर्फ दो देश यानी के सन्युकत राज अमरीका अते सोवियत संग ही मंगल ग्रे दी जमीन ते अपने सपे स्क्राफ्टों तारण विच सफल हो सके हन। पर हुन जेकर ओन वाले समय विच मंगल दी जमीन ते इन्सान ना दे उत्रन दी गल सूची जावे तां की वेदा रहेगा क्योंकि हुन सपेस एक्स बहुत वड़े अचीवमेंट दी त्यारी विच जुटया होया है। क्योंकि अनुसार जेहे राकेट दा इस्तेमाल करनाल मार्स मिशन दे खरचनू लग पग 5 गुणा तक कटाया जा सक्दा है। अते स्पेस विच कच्रा होन तो वी रोक्या जा सक्दा है। वाकई बहुत ही दूर दी सोच रख दे हन। एलन मस्क दे अनुसार सानू मंगल दे कारी करनी होवेगी क्योंके मंगल ते पहुंचे स्पेस शिपनू तरती ते वापस वी ता पेजना होवेगा। जिस लई फ्यूल दी लोड होवेगी अते जो लोक मंगल ते जानगे उननु वी ता कार वापस आउना होवेगा। इस दी संभावना वी एलन मस्क ने लब आते मंगल दी जमीन दे अंदरों पानी वी कड़्या जा सकता है आते इहन दोनानु मिलाके यानी कारबन डाइक साइड अते H2O दी मददनाल आक सीजन अते मिथेन बणाई जा सकती है आते इहन विचो मिथेन फ्यूल दे रूप विच कम आ जाएगी अते इस तरह मंगल दे सफर लेई साड़ी गड़ी दे फ्यूल दी त्यारी भी हो जाएगी चलो, मंगल दे सफर विच ए तसलीता हो गई कि जदो भी मंगल ते जावेता वापस आउना भी संभव हो सकेगा पर की ए सवाल तुहाडे मन विच भी आया है कि मंगल ते मिशन पेजे जाणदा की कोई निश्चित समा हुंदा है जा साल विच कदेवी मार्स मिशन पेजे जा सकदे हन ता देखो, तुसी एता जाणदे ही हो कि मंगल अते तर्ती दोनों ही सूरज दी परिक्रमा कर दे हन पर एहना दी दूरी अते गती वक वक हुंदी है अते हुन एवी जान लवो के लगपग हर छबी महीन्या दे बाद मंगल तर्ती अते सूरज एक सिद्धी लाइन विच आ जानदे हन जिस विच तर्ती विचकार हुंदी है अते इस स्थिती नू ओपोजीशन के हा जानदा है इस स्थिती विच मंगल अते सूरज दोनों तर्ती दे एकदम विरुद्ध दिशावाँ विच हुंदे हन इस समय मंगल अते तर्तीदे विचकार दी दूरी सब तो काट हुंदी है यानि इस समय ए दोनों पडोसी ग्रै काफी नेड़े हुन्दे हन इसलेई इस पीरड विच बहुत सारे मार्स मिशन पे जे जान्दे हन क्योंकि इस दोरान मिशन पे जन्नल सफर्दा समा अते खर्चा कट जान्दा है ताहुन तुसी समझ गए हो कि ओपोजीशन दी स्थिती विच ही मार्स मिशन पे जे जान्दे हन अते ओपोजीशन दी अजही स्थिती आखरी वार अठ दिसंबर दो हजार बाईनू होई सी अते हुन अगली वार अजहा 16 जन्वरी 2005 नू वेख्या जा सकेगा जदो लाल ग्रह मंगल तरती तो सिर्फ लगपग 60 मिलियन किलोमीटर दी दूरी ते होवेगा ओपोजीशन दी स्थिती विच मंगल ग्रह रात विच साड़े आस्मान विच चमकदा होया नजरोंदा है इस समय मंगल सब तो वद चमकदा है अते दूर बीन दे जरिये इस दा आकार वी बहुत चंगी तरह देख्या जा सकदा है इस नजारे नू ता तुसी वी जरूर देखना चाहोगे पर मंगल दे इस सफर दे दौरान एक सवाल दा जवाब जानना अजेवी बाकी है कि जेकर सानू तर्ती तो दूर कित्थे होर जाके वसना ही है ता असी चंदर्मा नू क्यों नहीं चुणया हलांकि चंदर्मा दे बारे ता सी काफी कुझ जान चुके है अते ओ तर्ती दे काफी नेडे वी है चंदर्मा ते पोंचन विच सानू सिरफ तिन दिन दा समा लगेगा जदके मंगल ते पोंचन लेई कटो काट सात महीने दा समा चाहिदा है चंदर्मा ते पोंचन विच काट खर्चा होवेगा, जदके मंगल ते पोंचन लेई बहुत ज्यादा खर्चा करना पवेगा ता इस दा जवाब वैग्यानिया दे इहना तरका तो मिल जावेगा मंगल दे दिन अते रात दे तापमान विच इनना वद फर्क नहीं है जिनना चंदर्मा दे दिन रात दे तापमान विच हुंदा है जो लग पाग तिन सो डिग्री सेल्सियस है यानि कि दिन बहुत ही ज्यादा गरम है अते रात बहुत ही ज्यादा ठंडी इस तरह दे बिल्कुल विरोधी तापमान वाले दिन रात नू गुजारना फिलहाल साड़े वस दी गल नहीं है। उस दे तरुवादे आले दुआले ही वसना होवेगा। जो की एक चंगा विकल्प नहीं है। मंगल दे कोल बहुत कुझ है जिवे वातावर्न गुरुत्वा कर्शन ते पाणी। हुन एक आखरी सवाल जिसदा जवाब तो हनू खुद लबणा है। के जदो तर्ती सानू ताजा हवा दिन्दी है, मजबूती नाल पैर जमोणलेई जमीन दिन्दी है, इस दा गुरुत्वा कर्शन बल सानू हर कदम चलन विच मदद करदा है। खुला आसमान, पाणी अते पेड पौदे सानू सब कुझ दिन्दे हन। ता इसनू लाइक करो। जेकर तुसी पहला ही कर दिता है, ता शेर जरूर कर देना। कुमेंट करके जरूर दसना के जानकारी अते ये वीडियो तुहानू किवेदी लगगी, अते इस चैनल नू सब्सक्राइब करके बैल आइकन नू दबा दियो। ता जो अजेहे अमेजिंग वीडियोस बणा उनलाई प्रेरित हो सकीए, वीडियो विच जुड़े रण लाई तुहाड़ा बहुत बहुत तन्वाद। झाल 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 झाल